Welcome to my channel. अगर आप WhatsApp चला रहे हो, WhatsApp नहीं चल रहा है, WhatsApp ओपन नहीं हो रहा है, तो कैसे इसको ठीक कर सकते हो। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग बताएंगे, उनको करना है। सबसे पहले आपको अपना फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करना है एंड जैसे ही प्ले स्टोर ओपन करोगे यहाँ पे आपको सर्च करना है WhatsApp एंड यहाँ पे WhatsApp आएगा और यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप में अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ओपन का ऑप्शन आ रहा है, देन यहाँ पे आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है। आपको जो आगे वीडियो में बताएंगे वो सेटिंग करनी है। और यहाँ पे अगर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो आपको अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका जो WhatsApp है वो अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे जब WhatsApp अपडेट हो जाएगा देन यहाँ पे आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे आप एक बार चेक कर लेना कि आपका WhatsApp ओपन हो रहा है या नहीं हो रहा है। फिर अगर यहाँ पे भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में एंड यहाँ पे ऐप या एप्लीकेशन करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। फिर यहाँ आपको मैनेज ऐप का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करना एंड फिर यहाँ पे इस तरह से पेज दिखाई देगा। आपको ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे टाइप करना WhatsApp एंड WhatsApp पे क्लिक करना। फिर यहाँ आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है एंड ओके करना है। फिर यहाँ आपको क्लियर डेटा करना है, क्लियर कैच पे क्लिक करना है, ओके करना है। फिर आपको यहाँ पे स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर डेटा करना है, क्लियर कैच करना है एंड ओके करना है। ये सेटिंग कर लेते हो। इसके बाद आपको डेटा यूजर्स पे जाना है और ये सेटिंग ऑन करनी है। इसके बाद बैक आना है, आपको ऐप परमिशन पे आना है एंड चेक करना है कि यहाँ पे ये परमिशन जो इस फ़ोन में अलाउ है, कैमरा, कॉन्टैक्ट, माइक्रोफोन, स्टोरेज, ये आपके फ़ोन में अलाउ है या नहीं है। अगर अलाउ नहीं है तो आपको ये सारी परमिशन अलाउ करनी है एंड बैक आना है। फिर आपको रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजर्स पे आना है एंड ये सेटिंग ऑन करनी है एंड ओके करना है। जब आप ये सेटिंग कर लेते हो इसके बाद आपको अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड पे सेट करना है एंड फिर कुछ सेकंड बाद फ्लाइट मोड से हटाना है। एंड यहाँ पे आपके फ़ोन के होम पेज पे जो भी ऐप्स हैं उनको यहाँ से हटा देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे होम पेज पे जो ऐप है हमने इनको हटा दिया। अब आपको वापस से WhatsApp ओपन करके देखना है। यहाँ पे अब आपका WhatsApp ओपन होगा, सही से चलेगा, कोई भी दिक्कत या परेशानी नहीं आएगी। आपकी जो भी प्रॉब्लम थी वो अब ठीक हो गई है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो को लाइक, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.